नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि गूगल स्ट्रीट व्यू फिर से भारत में शुरू हो गया है। मैंने फिर से क्यों कहा? क्योंकि देखिए 2011 में एक बार गूगल स्ट्रीट व्यू ने, यानी कहें कि Google ने अपना स्ट्रीट व्यू भारत के अंदर स्टार्ट किया था, लेकिन एक पुलिस वाले ने ऐसी कोई गाड़ी थी इसके ऊपर कैमरा लगाकर ये वहां पर गलियों की फोटो खींच रहे थे, लेकिन एक पुलिसकर्मी ने उस गाड़ी को जब्त कर लिया। जब Google वालों ने कहा कि भैया हम तो यहाँ काम ही नहीं करेंगे, और तब उन्होंने भारत के अंदर गूगल स्ट्रीट व्यू को बंद कर दिया था, यानी अपने काम को बंद कर दिया था। अब ऐसा क्या हुआ कि अब गूगल स्ट्रीट व्यू ने, या मतलब कहें कि Google ने अपना स्ट्रीट व्यू फिर से शुरू कर दिया है भारत के अंदर। और ये स्ट्रीट व्यू होता क्या है, और साथ ही साथ हम जानेंगे कि इसके फायदे क्या हैं और इसके नुकसान क्या हैं। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में जैसे आपके सामने न्यूज़ है कि गूगल स्ट्रीट व्यू जो है वो भारत के अंदर लॉन्च हो चुका है। देखिए ये जो लॉन्च हुआ है ये किसके अंडर काम करेगा? एक पॉलिसी है हमारे देश के अंदर, एक एक्ट है हम कहेंगे, उस पॉलिसी के अंदर जो है ये गूगल स्ट्रीट व्यू काम करने वाला है। उस पॉलिसी का नाम है NGP, यानी National Geospatial Policy. इसके द्वारा कुछ गाइडलाइन जारी की गई हैं जिसके तहत जो वो गूगल स्ट्रीट व्यू काम करने वाला है। अच्छा, NGP क्या काम करता है? देखिए NGP जो है वो भारत की कंपनियों को जो भी मैप है उससे संबंधित आंकड़े इकट्ठे करने हैं या दूसरों को लाइसेंस देने हैं, ये सारा काम जो है वो NGP के द्वारा करवाया जाता है। अब पहले तो हम बात कर लेते हैं कि गूगल स्ट्रीट व्यू होता क्या है। देखिए गूगल स्ट्रीट व्यू, अगर आप इस नाम को अगर देखें, होता है ना हिंदी में छंदी विच्छेद करना, संधि छंदी, हाँ छंदी विच्छेद करना, जिसके अंदर स्ट्रीट अलग कर लो, व्यू अलग कर लो, यानी गली का व्यू करना, मतलब कि गली का आप उसका नक्शा देख पाएंगे, आप गली को जैसे देखते हैं अपनी आंखों से ऐसे ही देख पाएंगे। तो एक एडवांस टेक्नोलॉजी के तहत हम बात करें तो यहाँ पर आपको एक बहुत बढ़िया मैपिंग जो है वो Google प्रोवाइड करवाने वाला है। जो डेवलप्ड कंट्री हैं उनके अंदर तो बहुत टाइम से ही गूगल स्ट्रीट व्यू चल ही रहा है, भारत के अंदर अब आया है। डेफिनेटली इसके कुछ फायदे हैं, कुछ नुकसान हैं, हम दोनों ही जो पहलुओं को हैं वो अच्छे से जांचने वाले हैं। तो गूगल स्ट्रीट व्यू क्या है, शहर की सड़कों पर घूमने वाले डेटा संग्रहकों द्वारा वाहनों के या बैकपैक्स के विशेष रूप से कैमरे का उपयोग करके वो फोटो कैप्चर करते हैं। 360 डिग्री का एक वहां पर देखिए, मैं आपको एक इमेज दिखाता हूं यहाँ पर, एक मिनट, ये देखिए, ये जो आपके सामने इमेज लग रही हुई है ना, ये देखिए, ये जो कैमरे लगे हुए हैं ना वो 360 डिग्री की जो है वो फोटो पूरी अच्छे से कैप्चर करते हैं। अब फिर बाद में Google क्या करता है, इन सब फोटोज को मिलाकर एक 360 डिग्री का व्यू आपको प्रोवाइड कर देता है। ये कितनी मेहनत का काम है, तभी ये Google जो है वो अकेला बना हुआ है, मोनोपोली है इस Google की, इसी कारण। तो देखिए कितनी ज़्यादा इसने मेहनत, रिसर्च, टेक्नोलॉजी यहाँ पर लगा के दी आप लोगों को। अब यहाँ पर जिससे क्या होता है कि ये 360 डिग्री का व्यू आप लोगों को मिलता है, तो इससे आपको मैपिंग का एक बहुत बढ़िया अनुभव मिलता है। अब आप फॉर एग्जाम्पल आपको आपने गूगल मैप यूज़ किया होगा तो आप गूगल मैप यूज़ करने में आपको कभी-कभी वहाँ पर पता नहीं चलता कि कौन सी गली कैसी दिखती होगी, वहाँ पर कौन सी शॉप होगी। गूगल स्ट्रीट व्यू आपको वैसा ही नज़ारा दिखाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने एक इस वीडियो को चलाता हूँ और यहाँ पर आप देखिए कि कैसे, ये देखिए यहाँ पर मैंने एक गूगल अर्थ लिया, गूगल अर्थ पे मैंने यहाँ पर न्यूयॉर्क सर्च किया, आपको घर बैठे ही न्यूयॉर्क घुमा दूंगा मैं। तो यहाँ पर आपके सामने ये न्यूयॉर्क आ गया। न्यूयॉर्क के अंदर आपको मैनहट्टन के अंदर लेके चलेंगे और यहाँ पर देखिए ये जो है आपके सामने ये जो दिख रहा है ना, ये है आपके सामने एक स्ट्रीट व्यू का ऑप्शन। जैसे इसको ऊपर क्लिक करेंगे ब्लू कलर का हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये मैं है मेन मैनहट्टन, मैनहट्टन पे जैसे ही क्लिक किया, अब देखिए मैनहट्टन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये व्यू जो है वो एक तरीके से आपको एकदम रियल फुटेज वहाँ पे देंगे कि आप जैसे वहीं खड़े हैं, आपको ऐसा अनुभव होगा। जैसे मैंने वहाँ पे क्लिक किया तो ये देखिए एक तरीके की वहाँ पर जो तालाब है या फिर कहेंगे पॉन्ड है वो आपको नजर आया और इसको आप 360 डिग्री घुमा सकते हैं कि आप देख सकते हैं कि हाँ आपके आसपास कौन है। आप देखिए कितना बढ़िया व्यू जो है वो यहाँ पर दिया गया है। ये जो इमेजेस जो है वो कैप्चर की गई हैं। अब काफ़ी सारों के मन में ये भी सवाल उठता है कि इससे सिक्योरिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं हो जाएगी, सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं हो जाएगी। खैर इसके ऊपर भी हम चर्चा करते हैं। देखिए प्रतिबंध कहाँ लगाए गए हैं इस गूगल स्ट्रीट व्यू के, जो भी सरकारी संपत्तियां हैं, जो भी डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट है, मिलिट्री एरियाज हैं, फॉर एग्जांपल दिल्ली का जो कैंटोनमेंट यानी जो छावनी क्षेत्र है वहाँ पर स्ट्रीट व्यू की सीमा से बाहर रखा गया है, वहाँ पर, मतलब कि वो एरिया जो है प्रोहिबिटेड है, आप वहाँ पर स्ट्रीट व्यू नहीं ला सकते। और स्ट्रीट व्यू के सामने समस्याएं क्या आती हैं, डेफिनेटली जैसे मैंने कहा इसके सामने कोई भी टेक्नोलॉजी आती है उसके कुछ फायदे और उसके कुछ नुकसान तो होते ही होते हैं। अब यहाँ पर इससे इशू आते हैं हमारे सामने गूगल स्ट्रीट व्यू से, वह है प्राइवेसी के इशू सबके सामने हमारे सामने आते हैं। क्यों आते हैं? देखिए इससे एक तो लोगों की फोटो, अब तो काफ़ी ज़्यादा इसने सुधार कर लिया गूगल स्ट्रीट व्यू ने। अब आप देखेंगे तो आपके सामने जो भी इमेज में आपको कोई भी व्यक्ति नजर आता है तो उसकी एक जो चेहरा है वो ब्लर कर दिया जाता है। जो नंबर की गाड़, नंबर गार्ड, जो प्लेट होती है नंबर की गाड़ियों की, उनको ब्लर कर दिया जाता है। तो पहले ये इशू आता था कि कार नंबर की जो प्लेट है वो दिख रही है, घर का नंबर है वो दिख रहा है। तो इससे क्या होता है, अलग-अलग जो लोग हैं वो इनका दुरुपयोग भी कर सकते हैं। और विशेष रूप से जो संवेदनशील स्थानों पर इस तरीके के दृश्य उपलब्ध होने से सुरक्षा संबंधी जो चिंताएं वो और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो गूगल को भारत, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी जैसे देशों में स्थानीय अधिकारियों के साथ भी समस्याएं हैं। ओके, अब देखिए, अब काफ़ी सारों के सवाल ये भी उठता है कि ज़रूरत क्या है अगर इससे सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है। तो देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एक डेवलपमेंट, जो डेवलप्ड कंट्री है, जो डेवलप्ड कंट्री है, एक मिनट ये गलत किया, जो डेवलप्ड कंट्री है तो वहाँ पर भी तो स्ट्रीट व्यू चल ही रहा है, तो हमारे देश में दिक्कत क्या है भाई? अब इससे कोई सेफ्टी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होती है। हमें यहाँ पर बहुत एक अलग तरीके से, अब देखिए इससे जो है हमारे ही देश को जो टूरिज्म है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलने वाला है। अब परिचय की बात करता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आपको जानना होगा कि NGP, NGP ये क्या होता है? देखिए NGP क्या है, एक तरीके से 2021 के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। और जब ये NGP पॉलिसी लेके आए थे, यानी NGP लेकर आए थे 2021 में, इसका भी काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ था। और यहाँ पर कहा गया था इससे सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी, 2021 में ही इसका विरोध करना स्टार्ट कर दिया था। अब ये NGP क्या है? देखिए NGP क्या है, जो जियो स्पेशियल सेक्टर है, जियो स्पेशियल सेक्टर का बोले तो आप देखिए भूस्थानिक यानी कि जो भूमि से रिलेटेड जो आपको एक लोकेशन है उस लोकेशन के बारे में आपको सारी जानकारी देनी है। कोई एरिया है उसकी लोकेशन के बारे में आपको जानकारी देनी है कि वहाँ पर क्या है, कैसी कैसी चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल एक लैंड है, वहाँ पर कोई शॉप है, या फिर वहाँ पर कोई तालाब है, नदी है, या फिर वहाँ पर कोई अलग से हॉस्पिटल में रेलवे स्टेशन, ये सब चीज़ें बनाई गई हैं। तो इन सारी चीज़ों को एक मैप के ऊपर दर्शाना, तो इन सब चीज़ों को ही कहा जाता है जियो स्पेशियल सेक्टर। तो यहाँ पर इस सेक्टर को और ज़्यादा उदार कर दिया गया है, मतलब इसको लिबरलाइज कर दिया गया है। और जो भी सार्वजनिक वित्त से यानी कि जो पब्लिक फंड से आपने जो भी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है उसको डेमोक्रेटाइज यानी लोकतांत्रिक बनाती है NGP. और यहाँ पर जो लोग हैं, जो एंटरप्राइजेज यानी कि जो उद्यम करता है, जो व्यापार करने वाले जो लोग हैं, जिनको एक्सेस या फिर क्रिएट करना होता है जियो स्पेशियल डेटा यानी भूस्थानिक जो डेटा है उनको वो बनाना होता है या इकट्ठा करना होता है या उनकी ज़रूरत होती है, तो वो अब यूज़ कर पाएंगे। क्या पहले ऐसा नहीं होता था? नहीं, वो ऐसा नहीं होता था। अब फॉर एग्जांपल किसी को अपनी फैक्ट्री डालनी है, अब वो वहाँ पर फैक्ट्री डालने से पहले उस जगह को अच्छे से जाने कि वहाँ पर किस तरीके की हवा चलती है, किस तरीके का वहाँ पर मिनरल्स है, किस तरीके की मिट्टी है, तो ये सारा जो डेटा है वो जियो स्पेशल डेटा के अंदर ही तो आता है। अब पहले ये सब चीज़ें नहीं होती थी। पहले क्या होता था कि होम मिनिस्ट्री से होम मिनिस्ट्री से सारी चीज़ें करवानी पड़ती थी, तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था। अब यहाँ पर इस नीति के आने के बाद बहुत सारी चीज़ें लिबरलाइज कर दी गई हैं। इवन आप देखते हो कि जोमेटो वाले में जब भी आपने खाने पे खाने का ऑर्डर किया तो आप देखते हो कि जोमेटो वाला कहाँ पहुँचा है, कि कौन से मोड पे पहुँचा है, उसने खाना जो है पिक किया नहीं किया, आपके पास कितनी देर में आने वाला है, वो रियल टाइम आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा होता है। वो क्यों दे रहा होता है, किस नीति के कारण दे रहा होता है? वो इसी नीति के कारण दे पा रहा होता है कि आज अमेजॉन जो है वो जियो स्पेशल डेटा को इकट्ठा कर सकता है, उसे क्रिएट कर सकता है। आप देखिए इस जियो स्पेशल सेक्टर के अंदर कितनी ज़्यादा आपको जॉब क्रिएट की हुई मिलेंगी और ये आज की डेट में कितना बड़ा सेक्टर बन गया है, अभी थोड़ी देर में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और इस सेक्टर से यानी कि सेक्टर क्या, इस NGP से क्या हुआ है, भारत के अंदर एक कंपटीशन भी आया है। अलग अलग कंपनी जो है वो एक आ, मतलब उनके अंदर कंपटीशन आ गया है, बढ़िया से बढ़िया एक डेटा प्रोवाइड करने का, अच्छे से अच्छे तरीके से वो एक जियो स्पेशल डेटा वहां पर आपको दें। इसके अलावा अब देखिए ये एक मैप में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि जियो स्पेशल डेटा क्या होता है। अब ये बॉक्स देख रहे होंगे, ये आपको सामने दिखाएगा कि बाउंड्री को दिखाता है। ये जो बॉक्स है यानी जो इस तरीके के आकृति आपको दिखे मिलेगी वो एक बाउंड्री को दिखाएगा। जो ये ला, लाल कलर का जो आपको एक पॉइंट दिखेगा ये आपको दिखाएगा कि कोल है वहां पर। ये डीजल का येलो कलर का, रेक्टेंगल में जो भी ग्रीन कलर का आपको दिखेगा वो नेचुरल गैस का दिखाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना तो ये सारी इंफॉर्मेशन दिया जाना ये जियो स्पेशल डेटा ही कहलाता है।
अब इसकी कुछ विशेषताओं की बात कर लेते हैं। जो हमारे देश के survey of India, survey of India उसके द्वारा जो टोपोग्राफिक जो डेटा है यानी स्थलाकृतिक जो आंकड़े, उसको वाइडली और इजीली एक्सेसिबल करवा देना, ये इसकी विशेषता है। और यहाँ पर एक पॉलिसी आई थी हमारे देश के अंदर 2012 में, उस पॉलिसी का नाम है national data sharing and accessibility policy 2012। इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग क्या था कि जियो स्पेशल डेटा, उसके जियो स्पेशल डेटा को इन्फॉर्मे उस इंफॉर्मेशन को प्रोड्यूस करना, जनरेट करना, वो भी पब्लिक फंड के द्वारा, तो उसको शेयर किया जाएगा। क्यों शेयर किया जाएगा? क्योंकि हमारे देश के अंदर एक पॉलिसी चलती है 2012 में, national data sharing and accessibility policy, उसके अकॉर्डिंग। और जो भी यहाँ पर भूस्थानिक डेटा को इसका स्टोरेज किया जा रहा है, तो स्टोरेज किए जाने के जो स्टैंडर्डाइजेशन जो फॉर्मेट है उसको ऐसे स्टोर करना है कि वो मशीन रीडेबल हो, यानी मशीन उसको पढ़ सके। सिंपल साफ शब्दों में बोले तो आज से पहले, मतलब कि मैं बात करूं तो हमारे देश के अंदर जो इसकी जरूरत क्यों पड़ी NGP की, क्योंकि हमारे देश में जो जियो स्पेशल जो डेटा हुआ करता था उसको मशीन रीडेबल नहीं था, यानी कि फ़ोन के अंदर आप उसको नहीं पढ़ सकते थे। फ़ोन का ऐसा नहीं है कि आपने फोटो खींची और पढ़ने लगे, नहीं, जो आप गूगल मैप यूज़ कर रहे हैं तो वो मशीन रीडेबल है, मशीन उसको रीड कर सकती है और आपको वो इन्फॉर्मेशन देता है वहां पर। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन कैसे, यानी कि मशीन रीडेबल कैसे बनाना, ये NGP की मुख्य विशेषता है। और इसके अलावा हमारे देश के अंदर जियो NGP जो है वो एक एजुकेशनल क्यूरिकुलम, मतलब कि यहाँ पर जियो स्पेशल डेटा एजुकेशन भी चलाएगी, जिससे लोगों को एक बढ़िया से कैसे इसके अंदर अपना करियर या फिर इसके अंदर कैसे एजुकेशन ली जाए, ये सारी चीज़ें जो है NGP के द्वारा करवाई जाएंगी। आवश्यकता क्यों पड़ी? देखिए हमारे देश के अंदर मान लें दो एजेंसी, एक ए और एक बी, दो एजेंसी हैं। इस एजेंसी को भी एक पर्टिकुलर लैंड है, मैं यहाँ पर एक लैंड बना देता हूँ, इस लैंड की इंफॉर्मेशन चाहिए, और यहाँ पर इस एजेंसी को भी इस लैंड की सारी इंफॉर्मेशन चाहिए। तो ये ये जो एजेंसी है यहाँ पर कुछ लोगों को भेजेगी और इस लैंड की सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करके लेकर आ जाएंगे। फिर यहाँ पर बारी आ जाएगी इस इस एजेंसी की, तो ये भी क्या है अपने लोगों को यहाँ पर भेजेगी और ये भी सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करके अपने पास ले आएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए इसके अंदर क्या हुआ, इसने भी इंफॉर्मेशन इकट्ठा की, इसने भी इंफॉर्मेशन इकट्ठा की। आप जो एक इंफॉर्मेशन ले रहे हैं उनका दोहराव हो रहा है। इस दोहराव को रोकने के लिए क्यों ना एक ऐसी एजेंसी बना दी जाए कि जो आपका काम आसान कर दे। तो वो NGP के तहत ही हो पाया यहाँ पर कि भी यहाँ पर जो डबल डबल काम कर रहे हो वो डबल नहीं होगा, वो एक एजेंसी के पास होगा, अगर जरूरत होगी तो बी भी ले लेगा और सी भी उससे वहां पर ले लेगा। और हमारे देश के अंदर देखिए 200 से अधिक ज़्यादा यूनिवर्सिटीज इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर एक तरीके की जियो स्पेशल एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, लेकिन उसकी कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, उनके जो क्यूरिकुलम के अंदर कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं किया गया है, कोई वहां पर मानकीकरण नहीं है। तो यहाँ पर इसकी इसलिए भी जरूरत पड़ी। दूसरी यहाँ पर जो व्यवसाय कर्मी हैं, जो इंडिविजुअल लोग हैं, उनके लिए भी अभी क्या था, पहले रिस्ट्रिक्टेड एरिया था, रिस्ट्रिक्टेड था कि वो ऐसी जियो स्पेशल डेटा जो है वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाते थे। अब लिबरलाइज कर दिया तो हर कोई पहुँचने लग गया है। और यहाँ पर सरकार द्वारा जो साझे किए गए आंकड़े होते थे अक्सर मशीन द्वारा वो पढ़े नहीं जा सकते थे, यानी मशीन रीडेबल नहीं हुआ करते थे। भारत में आज की डेट में अगर हम बात करें जो जियो स्पेशल जो सेक्टर है उसके अंदर स्थिति क्या है, स्टैटिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं तो भारत की अर्थव्यवस्था जो जियो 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 स्पेशल जो इकोनॉमी है उसके अंदर अड़तीस हज़ार नौ सौ बहत्तर करोड़ रुपए की आज की डेट में ये सेक्टर बन गया है, जिसमें लगभग 4.7 लाख लोग जो है वो काम कर रहे हैं। 2021 में जियो स्पेशल डेटा के अंदर जो मार्केट है खासकर रक्षा और खुफिया और इसके अलावा शहरी विकास और इसके अलावा यूटिलाइजेशन सेगमेंट, इन सब का वर्चस्व जो है वो आज की डेट में लगभग 37.98% का योगदान है यहाँ पर। अब इसका महत्व क्या है इस क्षेत्र का, देखिए एक पोटेंशियल सेक्टर है ये। आने वाले टाइम में कहा गया है, इसी भारत भूस्थानिक शर्त रिपोर्ट 2021 में बोला गया है कि 2025 के अंत तक यहाँ पर जियो स्पेशल सेक्टर के अंदर 12.8% की दर से वृद्धि होगी और तिरसठ हजार एक सौ करोड़ रुपए की यहाँ पर बढ़ोतरी होने की संभावना है। रोजगार इससे मिल रहा है। देखिए अमेजॉन, जोमेटो जो भी निजी कंपनियां हैं अपने काम के लिए उन्हें सुचारू रूप से संचालित करने के लिए इस तकनीक का उपयोग करना पड़ता है, जिससे आजीविका सृजन में मदद भी मिलती है। अब यहाँ पर जो भी हमारे देश के अंदर इम्प्लीमेंटेशन करना हो स्कीम का वो सही से कर पाएंगे। भाई देखिए गति शक्ति कार्यक्रम जैसी योजनाओं को जियो स्पेशल डेटा की टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग जो है उपयोग करके उसको सही ढंग से लागू किया जा सकता है। मेक इन इंडिया, देखिए अब इस सेक्टर के ऊपर ध्यान देने से क्या होगा, जहां हम आज की डेट में Google जैसी कंपनीज के ऊपर उनका मैप यूज करते हैं, तो भारत की खुद की एक ऐसी कंपनी बनकर निकले जो भारत की लोगों को भारत का मैप प्रोवाइड कर दे अच्छे ढंग से, तो यहाँ पर उनको हेल्प मिल पाएगी। इसके अलावा देखिए भूमि अभिलेखों का प्रबंध, यह न केवल देखिए इससे क्या होगा कि जो बड़ी जोत हैं उनसे संबंधित डेटा सही ढंग से इकट्ठे किए जा सकते हैं, उनको डिजिटाइज किया जा सकता है। और ये जो केवल है वो लक्ष्यकरण में मदद नहीं करेगा, बल्कि जो न्यायालयों के अंदर जो भूमि विवाद हो रहे हैं उनको भी निपटाने में हेल्प करेगा। और देखिए संकट के दौरान, आप पेंडेमिक के दौरान क्या था, कोविड नाइन्टीन के दौरान टीकाकरण के अभियान में जो जियो स्पेशल डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा उसने हेल्प की थी। और इसके अलावा इंटेलिजेंट मैप मॉडल, अभी देखिए कहाँ कहीं पर हमें कोई भी नीति कोई भी पॉलिसी लगानी है तो वहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन हमें मिले, वो जियो स्पेशल डेटा से इन्फॉर्मेशन हमें मिले तो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है इससे हमारी। तो उम्मीद करता हूँ कि आज आपको जियो स्पेशल डेटा ये क्या होता है, NGP पॉलिसी क्या है, और ये यहाँ पर हमारे देश के अंदर गूगल स्ट्रीट व्यू स्टार्ट किया गया है। अब यहाँ पर कहेंगे कि प्रो इसके सेफ्टी को कंसर्न भी हो सकते हैं, तो देखिए फिर तो हमारे देश में कुछ भी नहीं आएगा। सेफ्टी की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियर पावर प्लांट है तो उनको भी हटा दें, हर चीज़ हमें हटा देनी चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि सेफ्टी का ध्यान नहीं रखना है, सेफ्टी का भी ध्यान रखा जाएगा, लेकिन एट द सेम टाइम भारत के विकास के ऊपर भी हमें फोकस करना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई है तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.